Hello friends, welcome back to my channel Ragini's routine vlog. कैसे हैं आप सब? तो अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम और आज है फिफ्टीन अक्टूबर। आज है पहले नवरात्रा और मैंने आपको नवरात्रि की पूजा लास्ट व्लॉग में शेयर कर दी है। और अभी मैं बना रही हूँ इवनिंग की चाय और थोड़ा सा ना सामान आया था व्रत का, मतलब वो मैंने डब्बे में अलग अलग से अरेंज करके रख दिया है। और कर्ड भी मैंने मंगवाई थी तो वो अभी फ्रिज में रख देंगे। तो आज चाय बना रही हूँ और दोपहर के जो बर्तन धुल गए थे वो जोड़ रही हूँ, क्योंकि अभी इवनिंग का ही टाइम ऐसा होता है जब ये किचन के छोटे छोटे जो काम होते हैं वो निपटाने होते हैं। तो साथ साथ खुशू का दूध भी बनाऊंगी और हमारा फास्ट है तो थोड़े से चिप्स रखे हुए हैं आलू और साबूदाने के, तो वो भी फ्राई कर लूँगी। तो हो जाता है ना शाम को इवनिंग में कुछ मंचिंग करने का हो तो सही रह जाता है। और फास्ट में तो वैसे भी इतनी कुछ भूख लगती नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा खाते रहो तो सही रहता है, है ना। तो सारा सामान मैं यहाँ पे अरेंज करके अलग से रख दूँगी और चाय बनने रख ली है मैंने। और खुशू का दूध अब बनाऊँगी। खुशू को भी दूध हमने चाय, हमारी चाय के टाइम पे ही देना शुरू कर दिया है, ताकि उसको भी एक टाइम फिक्स हो जाए ना कि हाँ मम्मी पापा दोनों चाय पीते हैं और दूध मेरा मुझे इसी टाइम मुझे पीना रहता है। तो इसी वजह से। और दही का पैकेट मैंने दे दिया राजन को, क्योंकि अगर बाहर रह जाता है ना तो फिर खट्टा सा हो जाता है, इसी वजह से मैंने दे दिया है। तो बस यहाँ पे मैंने तेल रख दिया है, जो ऑयल होता है रिफाइंड वाला, तो उसमें मैं जो साबूदाने के चिप्स होते हैं ना ये वाले, तो बहुत टेस्टी लगते हैं। ये आलू साबूदाने के होते हैं और ये घर के ही हैं तो अच्छे लगते हैं मुझे ये। और चाय के साथ तो कुछ भी वैसे फास्ट ना हो आपका तो पापड़ या फिर ऐसे कुछ होता है चिप्स वगैरह साथ में तो ज़्यादा अच्छा लगता है, कचरी वगैरह, है ना। तो बस यहाँ पे चाय बन गई है। मैंने थोड़ा साइड कर लिया था क्योंकि तेल में अगर छींटा गिर जाता है ना तो फिर जलने के चांस रहते हैं। तो यहाँ पे तल लिए है मैंने पापड़। और अभी इवनिंग में खुशू का ना जो मैंने आप सबको बताया था प्रोजेक्ट बनाना है, छोटा सा ही है, कुछ इतना ज़्यादा है नहीं, पर है जो स्कूल से आया हुआ है तो वो कंप्लीट करके जाना है। संडे इवनिंग है तो मंडे को मॉर्निंग को उसको स्कूल में लेके जाना है। तो बस यहाँ पे हो गई है हमारी चाय। ज़्यादा चाय नहीं ली है हमने, थोड़ी थोड़ी सी ही चाय बनाई थी, क्योंकि जब फास्ट होता है ना तब ज़्यादा चाय पीनी भी नहीं चाहिए, पर हाँ हैबिट है तो थोड़ी थोड़ी तो लेनी पड़ेगी, वरना होता है ना हेडेक हो जाता है।
तो बस यहाँ पे हम लोग बैठ के आराम से हमारा family time एंजॉय करेंगे। और हम, हमने ये फ़िक्स कर दिया है क्योंकि खुश का ना टीवी और फ़ोन का भी कंजप्शन बहुत ज़्यादा हो गया था, वो ज़्यादा देखने लगा था। तो हमने बहुत कम अब उसका कर दिया है, ना के बराबर। बस ऐसा होता है कि हाँ बहुत परेशान हो गया है या फिर बोर हो रहा है तो ही थोड़ी देर जैसे दस मिनट, पंद्रह मिनट दिया। वैसे तो हम लोग ही इसके साथ बातें करते रहते हैं, मज़ा करते रहते हैं तो उसको भी अच्छा लगता है है ना। और टीवी भी देखता है तो पर्टिकुलर कुछ शो हमने फ़िक्स कर रखे हैं, जैसे तारक मेहता का उल्टा चश्मा है, वैसे कॉमेडी शोज़ होते हैं जो साथ साथ हम भी देते हैं। या तो फिर हमने महादेव जो आता था ना लाइफ ओके पे पहले तो वो महादेव हम देखते हैं सारे साथ में तो अच्छा लगता है वो सब देखना। तो बस यहाँ पे चल रही है चाय, और चाय पीने के बाद हम लोग आराम से खुशू का प्रोजेक्ट वर्क स्टार्ट करेंगे। उसके लिए हम लोग चार्ट पेपर और कुछ और सामान जो उनका ज़रूरी था वो सब ले आए थे। और खुश यहाँ पे, खुश को भी ना वैसे ये पसंद नहीं आती थी चिप्स, पर आज हम खा रहे हैं और हमने इसको नहीं बोला है कि आप खा के देखो, टेस्ट करके देखो। तो बच्चों को अगर सामने से कोई चीज़ कहते हैं ना तो वो नहीं करते, तो उसने अपने आप से ही उठा के खाई है और उसको पसंद आई है फिर। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं खुशू का प्रोजेक्ट, और उसका प्रोजेक्ट का टॉपिक है हेल्दी फ़ूड और अनहेल्दी फ़ूड, मतलब दोनों के बीच में डिवाइड करके चार्ट पेपर के अंदर कॉलम बना के फिर दोनों एक तरफ हेल्दी फूड्स लगाने हैं, एक तरफ अनहेल्दी फूड्स। तो हम लोग ना जहाँ से ये चार्ट पेपर लिया था वहीं शॉप पे से हम लोग प्रिंट आउट निकल के ले आए थे। गूगल पे ढूंढोगे तो बहुत सारे मिल जाते हैं, ऑप्शंस होते हैं बहुत सारे, तो हम लोग ले आए थे। और ये जो मैं लगा रही हूँ ये कलरफुल जो सेलो टेप होती है ना वो वाली है, जिससे चार्ट पेपर की बॉर्डर भी इजीली फटाफट से बन जाएगी। और बच्चों को भी ना पता रहता है चीज़ें कैसे करनी है, क्या करनी है। तो देखिए जैसे मैं मोड़ रही हूँ ना तो खुश ने देख लिया कि कैसे सेलो टेप को कॉर्नर पे मोड़नी है। तो अब जब मैं नेक्स्ट लगा रही हूँ ना उसने पहले ही बोल दिया कि मम्मा आप कट करके मैं फ़ोल्ड करूँगा, आप फ़ोल्ड मत करना। हाँ, वैसे ही बच्चे ना बच्चों को एकदम से दे दो तो वो चीज़ नहीं करते, पर बच्चों को कहते हैं ना कि हम करके दिखा रहे हैं आपको, या फिर वो लोग देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे खुश ने अपने आप से फिर मोड़ा और उसको इतना मज़ा आया, इतना अच्छा लगता है बच्चों को कि हाँ हमने कुछ किया है, हम भी अच्छे से कर सकते हैं। तो बच्चे को जितना इनकरेज करोगे बच्चों को इतना इंटरेस्ट आएगा और इतने अच्छे से वो लोग काम कर लेते हैं।
तो बस यहाँ पे सारी बॉर्डर बना ली थी मैंने और बीच में भी पार्टीशन दे के कॉलम्स बना लिए थे, जो मैं आगे आपको दिखाऊँगी, क्योंकि एक एक चीज़ अगर मैं आपको दिखाने जाऊँगी ना तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने कॉलम्स बना लिए थे और ऊपर की मेन जो बॉर्डर दिख रही है जहाँ पे मैं लिख रही हूँ वहाँ पे खुश का नाम लिखना था।
क्या है ये?
ये है carrot juice.
Is it healthy और अनहेल्दी?
अनहेल्दी।
ओके, कहाँ लगेगा ये?
यहाँ।
ओके, लगाओ। इधर अप्लाई सम ग्लू। थोड़ा सा ही ग्लू लगाना है।
यहाँ पर यहाँ पर करना है।
हाँ हाँ, थोड़ा सा ही ग्लू लगाना है बेटा।
मैं कैसे लगाऊं?
हाँ लगाओ, ऐसे ग्लू लगाएंगे।
तो यहाँ पे राजन ने सारे कटआउट्स साथ में रख लिए थे और खुशू को ऐसे ही पूछ पूछ के उसको जैसे पता चल रहा है, सारी चीज़ें उसको पता ही थी कौन सी चीज़ें अनहेल्दी है और कौन सी हेल्दी है। तो वैसे वैसे हमने सारे उनको एक एक करके दोनों कॉलम में लगवा लिए थे और वैसे प्रोजेक्ट कंप्लीट किया।
क्या बनाया आपने?
मैंने भैया ये healthy and unhealthy.
Healthy and foods.
unhealthy
बेटू आरती करने चल, फिर नीचे जाना है, कुछ लेट हो रहा है बच्चे।
तो प्रोजेक्ट बनाने के बाद हम लोग रेडी हो गए थे और इवनिंग की आरती कर रहे हैं शाम की। तो शाम को आरती घर पे करके फिर हम लोग नीचे जा रहे हैं माता रानी के पंडाल में, तो वहाँ पे भी हम आरती करेंगे। तो सात बजे का टाइम होता है वहाँ नीचे, मॉर्निंग में भी सात बजे होती है आरती और इवनिंग में भी सात बजे आरती होती है। तो हम लोग यहाँ पे हो रहा होगा साढ़े छः पौने सात का टाइम। तो बस आरती करके फिर हम तुरंत नीचे जाएंगे। अभी तो घट स्थापना हुई है, माता रानी तो पंचमी के दिन शाम को आएंगे, मतलब षष्ठी से वो वहाँ पे होंगे। तो बस यहाँ पे हमने आरती की है और ना कपूर जला लिया था, मैंने आपको दिखाई थी ना, तो उसी में हम लोग कपूर जला लेते हैं। तो बहुत अच्छे से सारा कुछ हो गया था। तो आप लोग भी माता रानी के दर्शन कर लीजिए, माता रानी आप सबकी मनोकामनाएं पूरी करें।
तो आरती हो चुकी है और हम लोग नीचे जा रहे हैं पंडाल में दर्शन करने के लिए। तो आप लोगों को भी दर्शन करवाती हूँ। अभी तो घट स्थापना ही हुई होगी, माता रानी तो षष्ठी के दिन आएंगे। तो चलिए नीचे चलते हैं। क्या हुआ है खुशू सोसाइटी में?
बहुत सारे डेकोरेशन हुए हैं।
डेकोरेशन क्यों हुआ है?
क्योंकि माता रानी है।
हाँ, माता रानी आए हैं।
पूरी सोसाइटी सज गई है, बहुत ही सुंदर लग रहा है।
के चरणों में नतमस्तक होकर के उनकी कृपा प्राप्ति हेतु तो उनसे अभिवादन करेंगे। आप सभी को माँ भगवती का परम सौभाग्य प्राप्त हो। परम जाएँगे। जय माता दी, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। कल ठीक सुबह सात बजे प्रातः काल की आरती होगी, मंगला आरती होगी। आप सभी लोग सपरिवार।
तो नीचे पंडाल के भी आप सबको मैंने दर्शन करवा लिए हैं। अभी वहाँ वेदियाँ बनी हुई हैं और माता रानी की फ़ोटो वगैरह है। तो माता रानी पंचमी के दिन आएँगे शाम को, वो मैं आपको vlogs में ज़रूर शेयर करूँगी। मेरे vlogs अगर पसंद आ रहे हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर करना और थोड़ा सा भी वीडियो ये वाला पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना। तो बस अभी मैं आ गई हूँ घर आके, मैंने किचन में प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है डिनर की। तो खुश के लिए मैंने यहाँ पे न्यूट्रेला गरम किया है थोड़ा सा, क्योंकि ठंडा हो जाता है ना तो गरम करना पड़ता है। और मैं बना रही हूँ फटाफट से फुलके, तो खुश को खिला देंगे हम टाइम से ही। और दूध आ गया था तो दूध भी इसी टाइम मतलब आके वो भैया जो है वो उनका जो डोलू होता है वो बाहर ही रख के चले जाते हैं। तो बस आके तुरंत मैंने छान के दूध भी गर्म करने रख दिया है। अब मेरे वीडियोस भी रेगुलर मैं अपलोड कर रही हूँ, रूटीन के सारे vlogs वगैरह। और फेस्टिवल्स आ रहे हैं तो फेस्टिवल के रिलेटेड सारे vlogs मैं डालती रहूँगी। तो अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लीजिए। और वीडियो पसंद आ रहा है तो आपके सारे फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहना। तो चलिए मेरी रोटी बन गई है और फटाफट से खुश के लिए हम थाली रेडी करते हैं और उसके खिला लेते हैं, क्योंकि हम दोनों का तो फास्ट है। तो कल मिलूँगी, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.